मैं जीपी दूबे आप लोगों को ITI आइकन चैनल में स्वागत करता हूँ आज मैं आप लोगों को जार्खंड सरकार जार्खंड संजुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिक्षा परसद वेबसाइट www.http.jcecev.jharkhan.gov.in के द्वारा विग्यापन संख्या JCECEV पालीक 11-20-63 रांची दिनंग 4-11-2020 को प्रकाशित प्रवेश प्रतियोगिता परिक्षा पलीटेक्नीक इंट्रेंस कंपेदिटिव एक्जामिनेशन 2020 हेतु ऑनलाइन आवयदन अंखपत्र आप्लोड और संसोधन एवग साख्यातकार से समंदित अति महतवतुक्र σुझन पॉलिटेक्निक में नमंकन है तू जो प्रत्योगिता परिशा की जाती है जिस संबन्द में ऑनलाइन अप्लिकेशन मार्क सीट अपलोड करना या उसको करेक्शन करना संसोधित एवन कॉंसेलिंग से संबन्दित अति महतोपुर्ण सुचना प्रकासित की गई है जिसके बार देखें तथा यदि वीडियो अच्छी लगी तो मेरा चैनल आइट आइकन को लाइक सेयर तथा सब्सक्राइब करें तो आईए चलते हैं वीडियो में उच्छ तकनिकी सीख्षाओं कॉसल विभाग विकास विभाग जारकन सरकार के संकल्प संख्या ग्यापांक 717 दिनंक दू 11-2020 द्वारा राज जीहित में कोविड-19 की महावारी और दिन पृति ने इसके बढ़ते प्रभावों के द्रिश्टी पत रखते हुए विशेस फरिस्तिती में सैक्षनिक सत्र 2020-21 के लिए पॉल्टेक्निक संख्षानों में नमंकन अरहक मैट्रिक और समकक्ष परिश यूई नहीं होगी इसमें केवाल मैट्रिक या समकक्ष जो परिश्टा में पास किए गया है इस इसको स् वैयरित लिष्ट के आनुसार इसका उसके मार्क्स करेम रिच्ट के अनुसार एक निस्ट बनाई जाएगा अधाव रोक ते नेरनाई के अलोक में सेक्षनिक सत्र दोहजर बीस एकिस के लिए पौलिटेक्टनिक प्रविस फूने प्रिशा 2020 का आयोजन नहीं किया जाएगा यानि इस बार दोहजर बीस एकिस में पौलिटेक्निक का जो इंट्रेंस एक्जामनेशन होगा वह आयोजन न या समद्दित अभिवाव को इतत द्वारा सूचित किया जाता है कि नंबर एक वैसे बहरती जो इस वर्स की अरहक परिक्षा मैट्रिक या समक्ष में साविल हुए हैं तथा ओनलाइन आविदन करते समय परिक्षा पल उपलब्द नहीं रहने के कारण अभी तक वे अपना प प्राप्तंक प्रतिसाथ और इससे दर्ज कर दें तथा अंखपत्र प्रोड कर दें यह प्राप्तंक दर्ज करने का अंतिम आउसर हैं यानि जो इस वर्स 2020 में जो मैट्रिक या समक्ष परिक्षा दे चुके हैं तथा जो जो पॉलिटेक्निक इंट्रेंस एक्जामनेशन के अपलाई करने के समय जो आविदन करते वक्त मैट्रिक का अंखपत्र का प्रतिसाथ दर्ज नहीं कर पाये थे उनके लिए एक पुना अंतिम आउसर दिया जा रहा है जिसका डेट 6-11-2020 से 10-11-2020 से नमबर टू वैसे नामंकन के लिए चुकत प्रति जो आप तक किसी कारण वस पॉलिटेक्निक प्रवेश्परतियुकता परिशा 2020 में सम्मिलित होने के लिए ओनलाई आविदन नहीं कर सकते हैं वे दिनंग 6-11-2020 से दिनंग 10-11-2020 तक ऑनलाई आविदन कर सकते हैं आविदन प्रतियुकता प्रिक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं और किसी कारण बस यदि अभी तक अपलाई नहीं कर पाएं तो वे दिनंग 6-11-2020 से 10-11-2020 तक ऑनलाई आविदन कर सकते हैं यह आविदन करने का अंतिम आवसर है ओंलाई आविदन में दर्ज की गई विवरनी यथा प्रातांक、 प्रतिस..."कोटा और कोटी का अधार पर मेधसूची तैयर की जाएगी जिसमें अभरती का नाम 2020-2021 2020 तक परस्त कार्याले की इमेल जेसी इसी बोर्ड एड़ ड़ाटकम पर उशीट भेजें यानि अंतिम आउसर 1212-2020 से तेरह 11 2020 तक जेसी सी बोर्ड के इमेल में भेज सकते हैं निर्धार तित्यों समय के बाद सुधार रेतों प्राप्त होने वाला विदनों पर विचार नहीं किया जाएगा अंती मेधा सुची के अधार पॉन लाइन साक्षात कर के मैधम से सीटों का आउंटन किया जाएगा यानि जो अंती मेधा सुची बनेगी उसके अनुसार उनलाइन साक्षात का के मैधम से सीटों का आउंटन किया जाएगा नामंकन के समय भरत्यों को सीट आउंटन के रूप वांचित प्रमान पत्र और पत्रों की मूल प्रती प्रस्तूत करना अनिवारी होगा अन्य था व कि मार्ग दर निर्देशी का या पर्सद के वेबसाइट के डाउंडर कॉलम में उपलब्द है उसे आप देख सकते हैं अब धरीचों द्वारा संस्थानों यह संस्थान तता साख्वां या साखाओं को अपनी प्रात्मिक्ता के अनुसार परसद के वेबसाइट पर उपलद ऑनलाइन कॉंसेलिंग फॉर एडमिशन इन पॉलिटेक्निक 2020 लिंक में क्लिक कर दिये गें दिशान निर्देशों का अनुसरन करते वे विकल्पों को भरा जाना है अगर अभ्यर्ति को प्रत्म साख्षातकार में प्रत्मिक्ता के वे विकल्पों का किवल अपग्रेडेशन उन्यान होगा अगर अभ्यर्ति को प्रत्म साख्षातकार में प्रत्मिक्ता के लिए अलिजिबल नहीं होंगे नमबर चार आविदान सुल्क नए आविदकों के लिए अगर कोई नया आविदक अपलाई करना चाहता है अड्मिशन के लिए तो उसके लिए निम लिखे था है सामाएं ने डालुएस पीछड़ी जाती वन पीछड़ी जाती टू के लिए छेशों पजास रुपया अनुसूची जाते अनुसूची जन जाती या सभी कोटी की महिला के लिए तीन सो पच्चीस रुपया और नमबर त्री दिब्वैंग जनों को परिक्षा यागन सुल्क दे नहीं होगा परिक्षा सुल्क प्रतिदे नन रिफंड़ेवल होगा या से क्रेडिट कार्ड या डेविट कार्ड या या यूपी आई के द्वारा निमने तालिका के अमसर भूकतन क्या जाना है जो अपरती देग या निन्नन रिफॉंडेवल होगा देखें जेनल यूडव से वी सी वन वी सी टू के लिए 400 रुपिया कॉंसेलिंग फी और सी एस्टी फीडेट्स आफ ऑल के टेगरीज के लिए अधवारित यानि डाउनलोड करने है तो आंसिंग नामंकन सुल्क रुपिया एक हजार के रासी प्रुक्त कंडी का पांच में वर्नित तारीक तरीका के अनुसार ही जमा करना निवारी होगा यदि अभी आउन्टित संक्तान में नामंकन लेते हैं तथा ध्यान यारी रख जाएगी अन्याथा अंसिंग नामंकन सुल्क की रासी परसत द्वारा सीज कर ली जाएगी अब व्यारतों को अब बंधिक सीट अवंटन पत्र अपलोड करने डाउनलोड करने के क्रम में दो विकल्प दिया जाएगा जिसमें एक विकल्प को टिक करना विश्यक है नंबर A accepted and participate in next round of counseling. नमबर B accepted and not participate in next round of counseling. उफ्रोप्त कंडिका यह यह बी चुन्ने वले अबर्तियों का अंसिक नाम कंसुल्क जमा करने पर ही आब बंधिक सीट अवंटन पत्र अधभारत यानि डाउनलोड होगा. प्रत्थम सक्षातकार में जदी एक भष्थी को स्य टवंट zupełnie नहीं होता है तो एगे चक्र के सक्षातकार में स्य टावंट है तो इंतेजार करें नमबर साथ ओनलाइन आविदन मेदा सुची का प्रकाशन प्रत्थन तता दुति ओनलाइन साथकार योग नामंकन से समनित प्रमुक्तितिया निम्नुबत है टायम सेडूल पर ओनलाइन अप्लिकेशन और काशारओन और कांसेरिंग फरपी और साथी दोहेज़न तीन प्रत्रुषों। अब्चिक्शन अनुट्रिय। फिनियोग भादेगे मेर्ट लिस्ट वारगे सूली तु द्रेगे सूली . नॉमर्चार पुलिक्शन अफिनल मेर्ट लिस्ट जाफायर थे। सुडॉड प्रोगे साइ। अप्नुट . and choice filling for seat apply allotment 15-11-2020 mock seat allotment result of choice fill up to 16-11-2020 5 p.m. ये 19-11-2020 तक रहेगा mock seat allotment का date last date of online registration and choice filling for seat allotment and locking 20-11-2020 issue of allotment letter 22-11-2020 to 24-11-2020 number 5 document verification and admission in concern institute ये रहेगा 22-12-2020 to 25-12-2020 up to 5 p.m. number 6 vacancy report for institute applicable for concern institute 25-12-2020 time schedule for online second round of online counselling number 1 issue of allotment letter 28-11-2020 to 30-11-2020 number 2 document verification and admission in concern institute 28-12-2020 to 30-12-2020 आयोदान से समन्दित विग्यापन सेंखा जेसी एसी एसी वी अवलिक 11 आवलिक 20-56 दिनांक 25 सितम्बर 2020 को इस सर्थ तक संसोधित समझा जायता था जेसी सी इसी वी आवलिक 11 आवलिक 20-26 दिनांक 25-2020 में नहीत सेस नियम में सर्थ यथावत रहेंगी तो यह परिच्छा नियंत्रक के आदेश से इसे विग्यापित किया गया है तो इस वीडियो के नुसार आप लोग अपना जो मार्कशित ही साल एकजाम देए हैं वह अपलोड कर सकते हैं तो को यह वीडियो यहीं स्मांप थो रहे हैं यदि वीडियो आप लोगों का अच्छी लगी तो इसे Like शेयर तथा मेरे चेनल आइट्या साइकं को सब्स्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो तथा मेरे द्वारा बनाई जाने वाली वीडियो को आप देख सकें धन्यवाद